क्यों आमरपाली दूबे खिसारी लाल यादो के साथ फिल्में नहीं करती या यू कहले कि शोशल मीडिया पर ये हवाच चली है कि आमरपाली दूबे खिसारी लाल यादो के साथ फिल्म ही नहीं करना चाहते वैसे आपको बता दे कि खिसारी लाल यादो के साथ उन्होंने एक गाना किया था दुलहिन गंगा पारके में जिस गाने ने उस वक्त बस क्रियेट किया लेकिन आगे चल कर गाना भी नहीं चला और ना इंद की जोड़ी वैसे खिसारी लाल यादो और आमरपाली की जोड़ी को पसंद करने वालों की भी कमी नहीं है लेकिन आपको बता दे कि आमरपाली दूबे अभी हाल ही में पवन सिंग के साथ एक फिल्म में नजर आई थी शेर सिंग वह फिल्म भी नहीं चली और फिल्म में पवन और आमरपाली की फ्रेश जोडी को भी दरशकों ने सिर्य से नकार दिया आपको बता दे कि दिनेश लालियादो निरहुआ आमरपाली दूबे और काजल रागवानी की एक फिल्म आने वाली थी जिसका नाम था लल्लू की लेला इस फिल्म में सीधे सीधे आमरपाली दूबे ने काजल रागवानी को इस फिल्म से निकलवा दिया ये कह कर कि वो उनके साथ कमफोटेबल नहीं है और मेकर्स ने भी आमरपाली की बात मानते हुए काजल रागवानी को इस फिल्म से निकाल कर यामिनी सिंग को इस फिल्म में ले लिया और अब इस बात को अपने दिल में बिठा कर काजल रागवानी ने रख लिया काजल रागवानी इस मौके की तलास में थी किस तरह उन्हें कभी तो मौका मिलेगा कि इट का जवाब वो पत्थर से देंगी भाई हुआ भी यही काजल रागवानी के पास मौका आया दुलहिन गंगा पारके में आमरपाली दुबे को लगा कि एक गाना जैसे ही वो खेसारी के साथ करेंगी उनकी जोड़ी को डिमांड में लिया जाएगा और वो दोनों एक साथ किसी न किसी फिल्म में जरूर नजर आएंगे लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ वो इसले नहीं हुआ कि काजल रागवानी ने होने नहीं दिया अब काजल रागवानी की भी बारी थी तो काजल रागवानी ने भी आमरपाली से जम कर बदला लिया भाई कहा जाता है कि मेकर्स को इनकी जोड़ी जरूर पसंद आए थी लेकिन जिस जिस मेकर्स ने आमरपाली दूबे और खेसारी को लेके फिल्म बनाने की सोची उस उस मेकर्स पे काजल रागवानी की तरफ से या यू कहले कि काजल रागवानी ने खेसारी पे इतना दबाव डाला कि खेसारी लाल यादों ने आमरपाली दूबे को अपनी किसी वैसे आमरपाली दुबे निरहुआ कि चत्रचाय से निकल कर चा रही थी कि कि कुई न भौछपुरी की और हिरो के साथ काम किया जाए जैसे रितेश पांडे के साथ उनकी एक फिल्म आने वाली है जिसमें रितेश पांडे के साथ उनकी जोड़ी कोभी लोगों वेसे भी आमरपाली दुबे दिनेस लाल यादो निरहुआ के साथ साल में 5-6 फिल्में करती हैं आमरपाली दुबे के आगे कोई और स्चार आ नहीं पाता है निरहुआ के साथ फिल्म में इस बात की दबे लबजों में ही सही लेकिन संभावना सेट ने पुस्टी जरूर की है वैसे हम आते हैं अपने टॉपिक पे की काजल रागवानी आमरपाली दूबे को क्यों इतना नापसंद करती है नापसंद करने की एक वज़य ये भी है अक्षरा सिंग और आमरपाली दूबे बेस फ्रेंड है अब अक्षरा सिंग की दोस्ती आमरपाली दूबे से जब है तो आप समझ सकते हैं कि आमरपाली दूबे को बड़ा ही बुरा लगता होगा अगर अक्षरा सिंग के बारे में कोई बुरा कहे तो भाई काजल राग्वाणी ने कभी बुरा नहीं कहा लेकिन काजल राग्वाणी ने यहाँ वो किया जो कि किसी भी एक्ट्रेस को बुरा लग सकता है जब खेसारी लाल यादों का साथ छोड़ कर अक्षा सिंग गई तब काजल रागवानी ही एक मात ऐसी एक्ट्रेस थी जिसके साथ खेसारी ने लगातार 20 से 21 विल्में दी और सारी की सारी सुपर हिट रही और अब दर्शक भी उन्हीं की जोड़ी को पसंद करने लगे थे मेकर्स भी उन्हीं की जोड़ी को पसंद करने लगे थे ये बात कहीं न कहीं अक्षा सिंग को नागवार गुजरी अक्षा सिंग वैसे पवन सिंग के साथ खुस थी लेकिन उन्हें ये भी पसंद नहीं आ र राजवाने की भी बनी, वैसे दुश्मनी निभाने में काजल राजवानी भी किसी से पीछे नहीं है, अगर दोस्ती जम कर निभाती है तो दुश्मनी भी सूथ समेथ लटाती है, यकीन है आपको हमारा इस वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और यह पता चल्गया होगा क काजल रागवानी और आमरपाली में और फिर अक्षरा सिंग में दुश्मनी कैसे हुई और साथ ही साथ ये भी पता चला होगा आपको कि क्यों क्यों खेसारी लालिया दो आमरपाली दूबे के साथ कोई फिल्म नहीं करते हैं कुछपरी जगत की होट और मसाले तार गोशिप के लिए हमें सब्स्क्राइब करना मिला है